राधे राधे मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया हो गए, मज़े में हो गए, खुश भी हो गए। तो इस मिठाई को देख करके आ गया ना आपके मुंह में पानी, आएगा क्यों नहीं, है ही इतनी ज़्यादा टेस्टी, दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो मिठाई में और क्या चाहिए होता है। तो इसको देखेंगे हम कैसे बनाना है। गणेश चतुर्थी आ रही है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मैं आगे से जो भी वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पर गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है। ये जो चाय पीने वाला जो छोटे साइज़ में कप होता है ना, इसको भर करके दो कप मैं यहाँ पर Coconut पाउडर डालूंगी, जिसको नारियल का बुरादा भी कहते हैं। अब इसी कप से मैं इसमें दूध डाल रही हूँ। दूध नॉर्मल टेम्परेचर का ही डाला है और डाल करके इसको मीडियम फ्लेम मैंने गैस का कर रखा है और चलाएंगे। जब तक चलाऊंगी जब तक ये जो दूध है ना नारियल के बुरादे में अच्छे से एब्जॉर्ब ना हो जाए। आप देख सकते हैं अब गाढ़ा हो गया है दूध जो है सारा ही सौंख लिया है नारियल के बुरादे ने। इसमें थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर डाला है, पाँच से छः इलायची का, और जिस कप से हमने नारियल का बुरादा और दूध लिया है ना, उसी एक कप को भर करके मैंने इसमें चीनी डाली है। तो मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी बर्तन एक चूज़ कर लें, उसी के हिसाब से सभी चीज़ें डालें। तो चीनी डालने के बाद में ये थोड़ा सा पतला हो गया है, तो हम इसे थोड़ा सा और गाढ़ा करना है।
इसको
ज़्यादा टाइम नहीं लगता, कुल मिलाकर के मीडियम फ्लेम पर मैंने जब इसको पकाया था तो छः मिनट लगे थे और छः मिनट में ये अच्छे से पक गया था। अब आप देख सकते हैं ये काफ़ी पहले से गाढ़ा हो गया है। तो इसमें से मैंने थोड़ा सा जो डो है ये अलग निकाल लिया है, मतलब थोड़ा सा निकाला है, और ये जो ज़्यादा डो है ना इसको हम कढ़ाई में ही छोड़ देंगे। इसमें मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ, रेड कलर का। आपको जो भी कलर पसंद है आप उसको डाल सकते हैं। अगर फूड कलर आप नहीं डालना चाहते अपनी मिठाई में तो इसको वाइट भी आप बना सकते हैं, या फिर आप येलो बना सकते हैं, उसमें थोड़ा सा टर्मरिक हल्दी डाल के, ठीक है। तो इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और यहाँ पर जो गैस का फ्लेम है वो ऑफ है। अब ये जो दूसरा पार्ट हमने जो थोड़ा वाला लिया था ना, इसमें मैंने ग्रीन कलर का फूड कलर डाला है। ये जो फूड कलर है ना, इसकी तो बात ही कुछ और है। इसमें पिस्ता और इलायची का इतना अच्छा फ्लेवर आता है ना, बहुत अच्छा। तो फूड कलर को डाल करके मैंने मिक्स कर लिया। इसमें थोड़े से मैं बादाम डालूंगी, इनको मैंने काट लिया था, तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे दोनों ही डो तैयार हो चुके हैं। लग रहे हैं ना कितने ही प्यारे, कितने ही कलरफुल, मन कर रहा है ऐसे ही खा जाएं, लेकिन ऐसे थोड़ी ना खाना है, Laddu बनाएंगे। तो जो ग्रीन वाला डो है ना, इसकी मैं छोटी छोटी सी बॉल्स बना लूँगी। बॉल्स कितनी बनानी है, जो बचपन में कंचों से खेला करते थे ना, तो बस उसी साइज़ की छोटी छोटी सी बॉल्स बनानी है, क्यूट क्यूट प्यारी प्यारी सी। तो फटाफट से मैं बना लूँगी। और नारियल के बुरादे का ये जो मिठाई है ना, ये है तो ये बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही आसानी से बन जाती है, कोई भी क्रैक वगैरह इसमें कुछ भी नहीं पड़ता है। तो ये जो हमने ग्रीन वाले की जो छोटी छोटी बॉल्स बना करके तैयार कर ली हैं। अभी हमने रेड वाला पोर्शन लिया है, इसमें कम फूड कलर डाला था मैंने, बहुत ही कम, ज़्यादा नहीं डाला था, इसीलिए ये पिंक है, लेकिन कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो ये जो पिंक वाला डो है इसको भी मैं लूँगी, गोल करूँगी और हथेलियों के बीच में दबाते हुए इसको हम चपटा कर लेंगे। जैसे कि आटे की लोई को करते हैं ना रोटी बनाने के लिए, ग्रीन वाली बॉल को रखेंगे और इसको अच्छे से कवर करके फिर से गोल कर देंगे। तो बस हमारा जो Laddu है बन करके तैयार है। तो इसी तरीके से मैंने सारे Laddu बना लिए हैं। इनके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा मैं नारियल का बुरादा यानी कि Coconut पाउडर को डालूँगी। ये क्या है ना, देखने में अच्छा लगता है। मिठाई जब देखने में अच्छी लगती है तो फिर वो खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। आप किसी को भी सर्व करें कितनी अच्छी लगेगी ना। तो एक एक मैं इस पर पिस्ता थोड़ा थोड़ा लगा रही हूँ। आप अपनी पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। बस इतना सा करने से हमारी जो मिठाई है बन करके तैयार हो जाएगी। बहुत ज़्यादा डिलीशियस, बहुत ज़्यादा देखने में भी अच्छी लग रही है, है ना। तो ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।